नमस्ते दोस्तों, NAVJEEVAN TYRES में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी अपना खूब सारा ख्याल रखते होंगे। दोस्तों, मेरे पास सिर्फ एक दिन चला हुआ ये टायर आया हुआ है ट्रक का, इसमें कट लग चुका है। आप जानते हो टायर कितना महँगा होता है। एक ट्रक ओनर के लिए एक ही दिन में अगर टायर कट हो जाता है इतना बड़ा, तो उसे फेंकने के अलावा और कोई इलाज नहीं होता। लेकिन हमारे पास इसका एक इलाज है। आप बेशक इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसे कभी भी डमी और जो लिफ्ट होता है उसी में ही इस्तेमाल करें, और जो आपका हाउसिंग होता है वहाँ पे कभी इस्तेमाल ना करें। दोस्तों, इसे ठीक करने के लिए सबसे पहले तो हम टायर को ओपन कर लेते हैं। और काफ़ी सारे दोस्तों का हमेशा एक क्वेश्चन रहता है कि सर आपने इसको कितना चार्ज किया है। आज के इस वीडियो में हम इसका चार्ज भी बता देंगे, तो वीडियो को स्टार्ट से लेके एंड तक पूरा देखिएगा। हमने यहाँ पे ओपनर लगा के खोल दिया है। अब जो गेटर है इसे हम बराबर कट के सेंटर में लगा लेंगे। काफ़ी सारे दोस्तों को गेटर से पैच बनाना आसान पड़ता है, तो उनको इसी के ऊपर वीडियो चाहिए, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया है। आप देख सकते हैं मैंने गेटर बराबर सेंटर में लगाया है, और जो गेटर का साइड होता है बराबर उसका एक से दो इंच ज़्यादा मार्किंग करके ले रहा हूँ। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि कट काफ़ी बड़ा है, तकरीबन तकरीबन पाँच इंच का कट है ये। अब हैंड ग्राइंडर की मदद से हम इसे अच्छे से बफ करके ले लेंगे। दोस्तों, इस हैंड ग्राइंडर का जो लिंक है वो मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप अमेज़न से परचेस कर सकते हैं। काफ़ी सारे लोग पूछते हैं ये टूल्स जो आपने ख़रीदा है ये कहाँ से ख़रीदा है, तो ये अमेज़न में मिल जाएगा। आप मेरे डिस्क्रिप्शन में जाके उस लिंक से परचेस कर पाएंगे। दोस्तों, इसे बढ़िया तरीके से फिनिशिंग कर लिया है हमने। आप देख सकते हैं कितना अच्छी तरह से हमने बफ करके ले लिया है। अब जो इसका ऊपरी हिस्सा है वो भी, उसका जो कॉर्नर बटन होता है वो टूट चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो हमें यहाँ पे भी रिपेयर करना है। तो चलिए पहले तो जो टूटा हुआ बटन है उसे हम अच्छे से कट कर लेंगे।
यहाँ पे हम डायरेक्ट कटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कटर से जब हम काम करते हैं तो वो काफ़ी तकलीफ़ देता है, इसलिए हमें ये कट करके निकालना ज़रूरी हो जाता है। तो पहले हम जितना चाहिए उतना कट करके निकाल लेंगे रबर को और फिर हम कटर मशीन की मदद से अच्छे से वहाँ पे बफ कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हम कटर मशीन की मदद से बफिंग करने वाले हैं।
Waktu terus berputar tak berhenti. Meski tak ingin berjalan Malam hari ini terasa sunyi. Dipadukan kerinduan. Ku terdiam merenung terbawa lamunan seakan hilang. Oh, ku tak bisa lalui hidupku sendiri tanpamu. Hanya dirimu yang sanggup Membuat diriku sanggup. Tanpamu ku takkan sanggup. Hanya dirimu yang sanggup. Telah ku coba untuk kuatkan hati. Lupakan yang telah berlalu.
यहाँ पे जब भी अच्छी तरह से बफिंग करते हैं तो कुछ प्लाई टूटने के चांसेस होते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो उस प्लाई को हैंड ग्राइंडर की मदद से हम लोग क्लीन कर लेते हैं। जितने भी तार बाहर उखड़ा हुआ आया है उसे अच्छे से निकाल के प्लेन कर लेंगे। आप देख सकते हैं जितना भी प्लाई निकला हुआ था, जितना भी तार बाहर उखड़ के आया हुआ था, उसे सबको हमने अच्छे से साफ कर लिया है। अब जो साइड का हिस्सा है जहाँ पे कट लगा हुआ है उसे भी हम अच्छी तरह से बफ कर लेंगे।
दोस्तों, आप देख सकते हैं कि कितना मेहनत का काम है और आप भी कुछ नया सीख रहे हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप नए हो इस चैनल पे तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ पे आप देख पाएंगे हम कितनी अच्छी तरह से यहाँ पे बफिंग कर रहे हैं। देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से बफिंग हो चुका है यहाँ पे। चलिए दोस्तों, अब इसे सॉल्यूशन लगा लेते हैं। मैं यहाँ पे ब्लैक वल्कनाइजिंग सॉल्यूशन यूज़ कर रहा हूँ। आप किसी भी कंपनी का सॉल्यूशन यूज़ कर सकते हैं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उसका जो क्यूरिंग टाइमिंग होता है वो सही से दे दीजिए। मैं इसे तकरीबन तकरीबन आधा घंटे से लेके एक घंटे का टाइमिंग देता हूँ रिपेयर के लिए, ताकि सॉल्यूशन अच्छे से सूख जाए। इसी प्रकार हम अंदर से भी सॉल्यूशन लगा लेंगे। मेरे कुछ सब्सक्राइबर्स ने मैसेज किया है मुझे कि सर आपको रेडियल टायर का काम नहीं आता रिपेयर करने का, तो मैं उनसे बताना चाहता हूँ कि आप रेडियल टायर हो या नायलॉन टायर हो, इस प्रकार से आप अगर रिपेयर करके देते हो तो उससे कोई दिक्कत नहीं आती। बस बात यह है कि इसे कभी हाउसिंग पे नहीं डालना चाहिए, इसे हमेशा डमी या जैक पे ही लगाना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पे जो गेटर है उसे भी क्लीन करना ज़रूरी है, उसे भी बफ करना ज़रूरी है। तो हम यहाँ पे वायर ब्रश की मदद से इसे क्लीन कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से हमने इसे क्लीन कर दिया है। और जो अंदर का हिस्सा होता है वहाँ पे भी तकरीबन तकरीबन डेढ़ से दो इंच हमने बफ करके ले लिया है, ताकि वहाँ पे जो बॉन्डिंग हम लगाएंगे तो वो अच्छे से चिपका रहे। अब दोस्तों पहले तो हम अंदर के हिस्से को एक बार कोटिंग लगा लेते हैं।
और फिर उसी प्रकार हम बाहर के हिस्से को भी अच्छे से कोटिंग लगा लेंगे। आप देख सकते हैं हमने अंदर से अच्छे से कोटिंग लगा लिया है सॉल्यूशन का। अब हम इसे उल्टा करके बाहर से भी अच्छे से कोटिंग लगा लेंगे। दोस्तों, इसे कोटिंग देके कम से कम आधे घंटे के लिए मुझे वेट करना होगा। आधे घंटे से ज़्यादा का वक्त लग चुका है। अब मैं जो गेटर है उसे बॉन्डिंगम से अच्छे से रैप कर दूंगा। आप देख सकते हैं मैंने बॉन्डिंगम को कट करके लिया है। अब इसे पूरे गेटर के ऊपर अच्छे से लगा लूंगा। लगा के स्टिचर की मदद से अच्छे से स्टिच भी कर दूंगा और फिर ऊपर का रैपर जो है उसका जो पन्नी होता है उसे निकाल दूंगा। इस प्रकार आप पूरे के पूरे गेटर को कवर कर दीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से हमने बॉन्डिंगम से उस गेटर को रैप कर लिया है। अब दोस्तों इसके ऊपर प्लास्टिक लगा लेते हैं ताकि जब हम इसे टायर के अंदर उतारेंगे तो वो कहीं चिपके ना, सीधा जहाँ पे हमें चाहिए उसी एरिया में जाने के बाद हम उसका जो पन्नी होता है या फिर जो ये ऊपर का प्लास्टिक रैपर होता है उसे निकाल देंगे। तो अच्छी तरह से जो गेटर है उसे इस प्लास्टिक के पन्नी से पैक कर दीजिए।
चलिए दोस्तों, अब जो टायर है हमारा कट लगा हुआ, उसे हम धागा लगा लेते हैं। दोस्तों, ये धागा लगाने का पर्पज़ ये होता है कि कभी-कभार जो हम बॉन्डिंग हम लगाते हैं तो उसके बीच में एयर ट्रैप हो सकता है, तो वो एयर निकलने के लिए हम इस धागे का इस्तेमाल करते हैं। आप देख सकते हैं कैसे हमने धागे को लगा लिया है। अब हम इसे बॉन्डिंग से एक लेवल में पैक कर देंगे। हमने बॉन्डिंग की पट्टियों को गरम करके रोल करके लिया है, ताकि जो हम पेस्टिंग करेंगे तो आसानी से पेस्ट कर सके और कहीं पे कोई गैप ना रहे। दोस्तों, वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, इसीलिए हम थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से हम लोग पेस्ट कर रहे हैं बॉन्डिंग गम को। अच्छे से टायर के लेवल के बराबर आपको बॉन्डिंग गम भर के लेना है। इसी प्रकार जो आपका साइड का हिस्सा है उसे भी, साइड वॉल जिसे कहते हैं, उसे भी अच्छे से बॉन्डिंग गम से पैक कर लेना है।
यहाँ पे आप देख पाएंगे कि कितनी अच्छी तरह से हमने पूरा का पूरा जो बफिंग एरिया था उसे लेवल में पैक कर दिया है बॉन्डिंगम से। अब दोस्तों चलिए अंदर से हम इसे एक बॉन्डिंगम के स्ट्रिप से जो कट का हिस्सा था वहाँ पे लगा के लेवल में स्टिचर मार लेंगे। इसके ऊपर से और एक बॉन्डिंगम का पीस लगाएंगे। और स्टिचर की मदद से अच्छे से स्टिच कर लेते हैं। चलिए दोस्तों, अब यहाँ पे जो कट है उसके ऊपर सही तरीके से गेटर को उतार देंगे। अब बिल्कुल सेंटर के हिस्से में प्रेस करके उसे बिठा देंगे। दोस्तों गेटर थोड़ा हार्ड होता है तो जितना पतला गेटर यूज़ कर सकते हो उतना पतला गेटर यूज़ कीजिए, जिससे कि आपको काम करने में भी आसानी हो जाएगा और ये जो टायर है वो अच्छे से चलेगा भी। आप देख सकते हैं हमने सेंटर में बराबर लगा दिया है। अब एक हैमर की मदद से या हथौड़ी की मदद से उसे अच्छे से बिठा लेंगे, वहाँ पे प्रेस कर लेंगे। अब जो साइड की पन्नी है जिसे प्लास्टिक बोलते हैं, उसे प्लास्टिक रैपर उसे निकाल देते हैं और जैसे निकाल रहे हैं उसी हिसाब से हम लोग उसे प्रेस भी कर लेते हैं हैमर की मदद से। दोस्तों यहाँ पे अच्छे से मार के बिठाना ज़रूरी है, वरना जो पैच है, जो गेटर है, वो खिसकेगा।
अब हमने एक साइड का पूरा पन्नी निकाल दिया है और वहाँ पे अच्छे से प्रेस कर रहे हैं। इसी प्रकार हमें दूसरे साइड का भी प्लास्टिक को निकालना है और हैमर की मदद से अच्छे से उसे प्रेस करके बिठा देना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं हमने दूसरे साइड का भी पन्नी को हटा दिया है। अब वहाँ पे हैमर की मदद से हम लोग उसे अच्छे से प्रेस करके बिठा देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे कितनी अच्छी तरह से हमने बिठा दिया है। दोस्तों, अब जो ये जो गेटर होता है उसका जो बॉर्डर आता है उसे हम बॉन्डिंग गम की मदद से चिपकाएंगे, लेकिन उससे पहले सॉल्यूशन का एक कोट लगा देते हैं गेटर के चारों बाजू में, जिसे हमने पहले भी दिया था लेकिन अभी फिर से देते हैं। सॉल्यूशन सूख चुका है और आप देख सकते हैं मैंने तकरीबन तकरीबन डेढ़ से दो इंच का एक पट्टी बना लिया है बॉन्डिंग गम का और उसे गेटर और टायर को बराबर सेंटर पकड़ के चिपका रहा हूँ। आशा करता हूँ मैं जो बात कर रहा हूँ, बात कर रहा हूँ वो आपको समझ में आ रहा है। इसी प्रकार हमें चारों साइड कॉर्नर जो होते हैं उसके, उसे बॉन्डिंग गम की पट्टी से पैक करना है। दोस्तों, हमने चारों साइड में बॉन्डिंग गम की पट्टी लगा दी है। अब ये जिलेटिन पेपर लगा के हम इसे अच्छे से जो बॉन्डिंग गम है उसे कवर कर रहे हैं, ताकि वो हमारा जो ट्यूब होता है अंदर उसे चिपके ना। दोस्तों, हमारा अंदर का काम कंप्लीट हो चुका है। अब जो बाहर से हमने जो बॉन्डिंग गम लगाया हुआ था उसके ऊपर सेलो टेप चिपका लेते हैं।
आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से हमने सेलो टेप भी लगा लिया है। जैसे कि आप जानते हैं, मैं इसे रिपेयर मशीन में नहीं करता, मैं अपने बॉन्डर में ही रिपेयर करता हूँ। और हमारा रिपेयर हो चुका है, अब हम दूसरे दिन इसे खोल रहे हैं। नॉर्मली जब भी रिपेयर करना हो तो एक दिन पहले मशीन में डाल दो और उसे पूरी तरह से ठंडा होना चाहिए और फिर दूसरे दिन सुबह आके उसे खोलना चाहिए। तो हम लोग हमेशा वही प्रोसीजर यूज़ करते हैं, एक दिन पहले मशीन में डालते हैं और दूसरे दिन ठंडा होने के बाद आराम से मशीन से निकालते हैं। जैसे कि आप अभी देख सकते हैं कि हम इसे मशीन से निकालने वाले हैं, बॉन्डर से निकालने वाले हैं। अब दोस्तों, जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आप सबसे कहा था कि इस वीडियो में मैं इसका प्राइस जो मैं कस्टमर से चार्ज करता हूँ वो बता दूंगा। आप देख सकते हैं हम यहाँ पे जो कवर डालते हैं उसके ऊपर उसे एनवेलप कहते हैं, वो एनवेलप निकाल रहे हैं। एनवेलप के अंदर हमने पैराशूट क्लॉथ यूज़ किया है। आप देख सकते हैं जो रिपेयर है वो बाहर से बढ़िया तरीके से हो चुका है। अब चलिए इसके अंदर जो हमने ट्यूब और फ्लैप और गेटर जो डाला हुआ था उसे सबको निकाल के चेक कर लेते हैं अंदर से पैच कैसे हुआ है। दोस्तों, जो गेटर पैच था उसके ऊपर हमने और एक गेटर डाला हुआ था मशीन में सपोर्ट के लिए, तो अब हम उसे निकाल रहे हैं।
यहाँ पे आप अंदर से देख सकते हैं, बहुत ही शानदार तरीके से रिपेयर हो चुका है। गेटर का पता ही नहीं चलता। अब हम इसे बाहर से भी निकाल लेते हैं, जो प्लास्टिक हमने लगाया था सेलो टेप, उसे निकालते हैं। बहुत ही बढ़िया तरीके से क्यूरिंग हो चुका है। जब भी हम बॉन्डर में निकालते हैं तो थोड़ा सा स्वेलिंग आ जाता है उसको, तो अब हम उसे लेवल कर देते हैं। जितना भी उभरा हुआ हिस्सा है उसे लेवल में कट कर लेंगे और फिर हैंड ग्राइंडर की मदद से अच्छे से उसे क्लीन कर लेंगे, लेवल कर देंगे। दोस्तों, हमने इस वीडियो को बनाने के लिए काफ़ी मेहनत किया है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। इस टायर के लिए हमने पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये चार्ज किया है कस्टमर से। Thank you for watching this video.